नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बता दे कि आज राते के 12 बजेशे माल लक्षमी और भगवान शृणदेव चले आपकी राशी में वो दोस्वों आने वाले 365 दिनों तक आप शबी की जुनकाल में आपके छे बड़े में आ गया है जिए दोस्वों आपको बिता दें कि अब आपके जीवनकाल के शब से बड़े शपने शच होने वाले ही जो शपना आपके पूरे जिंदगी भर आप उन्हें याद रखेंगी जिए कोई छोटा शपना नहीं है जिनें लेकर आपको शपने में भी नहीं सोच रहने की जरूत है कि दोस्वों आपको बता दें कि पिछले कई शमीष से आपकी जुनकाल में बहुत शारे से मोके आये हैं लेकिन दोस्वों उस मौके पर खरें नहीं उतरने के कारण दोस्वों जाने जाने में कुछ यसी गलती हो जाती है जिनके कारण आपके बिरोधि शुन देब और मान लक्षमी का जो शरबात है वह आप शुवी की जुनकाल में पूर नत्ता आपके जीवन को बदल दी जया दोस्वों तो यसमी कुछ विश्यस बातों का ध्यान रखना है तो दोस्वों आज की वीडियो को बिल्कुल ही मीशना करें और सुरू से लेकर अ सब्सक्राइब को जानेंगे कि आश में आपको कौन-कौन शी बड़ी कुछ कभरी मिलने वाली है कौन सी विश्यस बातों का ध्यान रखना है शाति आपके लव लाइक स्वास्त के यह पारी जुन पर तेक्षित में कौन-कौन शी बड़ी बदला होंगे शबी की जनकरें सब्सक्राइब के गोचर पर अधारित है जो कि दोस्तों आप शबी को जानना बहुत ही जरूरी है उसे पहले दोस्तों जो भगवान शुन देव और मालक्षमी के सच्चे भगते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरू करें और कमेंट बॉक्स में से जय मा लक्षमी का ऑश्य मश्रबाद आप शिवीकों प्राप्ट होगा ज्योय काल के शारे कर्श्ब्स आपके खत्म होगे थोसम से के शाथ बात करते हैं कि भगवान शुन देव और मालक्षमी जब आपकी राशी में चले हैं तो दोस्तों अब आपके जुनकाल में आपको कौन बड़े खुशकबरी मिलने वाली है तो दोस्तों वीडियो को अंतर तक देखिएगा कि वीडियो के मदमत में हम आपको कुछ ऐसे विसेश बातें बताने वाले हैं बगवान शुनदेव और मालक्षमी के जिने दोस्तों आप कर लेंगे जिने अगर आप मात रश्टून लें निर्मान होने वाले हैं वर दोस्तों हम आप शबी को बता दें की नीजी या वशाइक कामों में आ रही रुकावटें अब दूर हो घर का मोहल भीयाश में पॉजिटिव बना रहेगा बगवान श्रिंदीब और मालक्षमी के श्रिबाशी आर्थिक दिरिश्टे चे आपके लिए आने वाला श्रमें बहुत यादा अनुकुल रहने वाले हैं जिया दोसों हम आप श्रिबी को बता दें कि बगवान श्रिंदीब और मालक्षमी का एशाद चमतकार आप श्रिबी के जुनकाल पे होंगे कि आपका जो दिन होगा बहुत ही शुकत वैतित होगा शाती कुछ महत्मुन विजनायों को किर्यानेत करने के लिए आपके पास उर जाओं का भरपूर उपयोग करें वह और मालक्षमी कहते हैं कि यज में आपको हर कारियों में शुपल्दा की प्राप्ति होगी प्रतों दिर्धिन से तरीके शे कारियों में महनत और लगन के तरीके से आप आगे बढ़ते रहे हैं पड़िए और बगवान स्रिदेव का श दोस्तों जिन से आपके जो भी नोकरी पेशा समझ जाए हैं जो भी धंस जीड़ शमझ जाए हैं याश में खत्म होने वाले हैं और लाव के नए ने राश्ते आपको मिलने वाले हैं अगर आपने कोई बिजनस start किया है तो दोस्तों उनमें आपको बहुत यदा लाव याश म मिलने वाला है क्यों दोस्तों श्वेंग मालक्षमी और भगवान शुन्देव के शिर्वाशी मीडिया मार्केटिंग ऑनलाइन आदि जिस्वी गतिद्यों पर थोड़ा ध्यान रखें आपको बता देकिन में आपको बहुत यदा धनलाप मिलने की शंभावना भन रही है अब आपकी जुनकाल की शारी बढ़ाएं खत्म होंगी प्रोप्टी शमंदी या फिर पैत्रिक विवाद चल रहा था तो दोस्तों उन्हें शुलजाने का उत्तम शमय आ गया है क्योंकि यश्मे मालक्षमी और भगवान शिंदेव का शिर्वाद आप शभी के शाथ है जि आप शिर्वी की जुनकाल परेशा होगा कि श्वास्त में भी आपको बहुत है अच्छा शुदार देखने को मिलेंगे कोई भी लिया गया जरूरी फैसला भुष में फायदमन शाबित होने वाला है इसके दोस्तों या शमी बिल्कुल भी कोई गलती ना करें और शमय शमय जब के ओम शन संचराय मंतर का जाब करते रहें जैंक दोस्तों मालक्षमी और भागवान शंडेब का यह सब्से महतपुन मंतर है तो दोस्तों शुबाश शाम दिन रात जब हुष्ट के दिन में शमी निकालकर इन मंतरों का मात नजाब करने शिए आप श्वे के जुनकाल जिए दावश्य होगा जिन दोस्तों माप शुभी को बिता दें कि आप जिस काम में हाथ डालेंगे उनमें आपको बगवान शुन्देव और मालक्ष्मी की शुफलता की प्राप्ति होगी कि पुराने जगडे के सुल जाने से मानशक शामती भी आपको प्राप्त होगा तो याश्मी उनके मन में शुएंग भगवान शुन्देव और मालक्ष्मी एश्रा इक्चा सक्ती प्रकट करेंगे कि आपके परती उनकी इशारी दुष्ट भाहुनाएं खत्म हो जाएंगी जे दोस्तों और शमर्ष्या का शमधान भी होगा आपको बतादें कि याश्मी माल मजब जनाएं कुल मलाकर खुशी और शंतोस ब्राद दिन वहतित होगा जिया दोसों आपको बताया कि याश्मी मालक्ष्मी के अश्रवाज से बगवान शुन्देव के शाथ से घर के वरिश दिश्यों के शने और अश्रवाज से परिवार में शुकद और अनुशासित मा जो कि आपके लिए बहुत अच्छा साबित होंगे फालतों बातों पर ध्यान हटा कर अपने कामों पर लगाएं अपने शपने वफिर कल्पनाई श्राकार करने का उत्तम श्रमें होगा कि उदोसों हैशे मोके बार बार नहीं आते जब दो देवी देवताप के कुंडली प सब्सक्राइब के खरिदारी में भी खुश्नमा शमय वैतित होगा किसी रिस्तेदार के यहां धार्मिक उत्साव में जाने का प्रोग्रेम भी बनेगा कई फर्शा हुआ पेशा मिलने से आर्तिक सती और अधिक बहतर होंगी क्यों दोस्तों मालक्षमी का अश्रुबाद य इनकाल पर होगा कि घर के बदलाव शमदी जनाई बन रहे हैं तो दोस्तों वह यश्मे शंपन होंगे और उन्हें जनाओं में आपको शबलता प्राप्त होगी और शबी लोग यश्मे आपके शाहर ना करेंगे शमाल में भी आपकी मान शमान बढ़े की आपको बता दें क कि दोस्तों भगवान शिंदेव और मालक्षमी के आपकी राशी पर बिरजमान होने के कारण शोच समझकर आपका लिया गया निरले कोई भी भयूश में नए रास्ते खोलेगा जिया दोस्तों शिर्प घर के अनुभी व्यक्तियों की शलाह अवश लें क्योंकि दोस्तों अनुभी वे जो व्यक्ति हों भगवान के ही श्रमान है उनमें भगवान का ही वास है तो दोस्तों बड़ों का बात आप बिल्कुल ही ना कटें श्रंदान के दरप से कोई शुबर समचार मिलने से गर में उत्ता बरा महौल भी रह सकता है दोस्तों लोन लेने की यूजना श्रंदी कारियों पर ध्यान के नदर रखें यह यूजना आपके लिए लाबकारी श्यापित होंगी श्याद दोस्तों मालक्षमी के श्रिवाद करात्मक कारियों में रूची रहेगी बगवान श्रंदेप कहते हैं कि मन मुताबित श्रमय वहतित करने से आप फ्रेश और श्रंदेप को तणाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उड़जा का भी आप श्रुनसार यह में महशुष करने वाले हैं क्योंकि दोस्तों बगवान श्रंदेप का श्रिवाद आप श्रिवी के शात रहेगा आपको बता दे कि दोस्तों यह में बगवान श्रि इने लेने से बच्चे आप किसी दूइदा में बूरी तरह परशकते हैं तो दोस्तों भूल कर भी इसे इनसान पर विश्वास न करें जिसका अशर आपकी परिवार पर भी परशकता है बच्चे पढ़ाई पर धियान दें यह आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभगार इस बच्चे आपका जो लव लाइब का जीवन होगा घर परिवार में शुक और शांती भरा मोखल बना रहेगा प्रंतु विवातर शुमनों का परभाव आपके घर की शुक्षांती पर भी पढ़ सकता है शांती शेबात करें दोस्तों सभीश में जिशाओं का हल आपको प्र च्जाओं करना क्या है की कारें के शाथ चाद अपने श्वास्त का भी ध्यान रखना यहोगा वय्यान या फिर मेटिसन इससे जिशों पर ध्यान देना है इनसे दोस्तों की माânशिक शांती बढ़ेगी और इस आपका मांट भी फ्रेश होगा तो दोस्तों इन शभी बातों का ध्यान रखें दोस्तों वीडियो के आखरे में बगवान शुंदेप और मालक्षमी के लिए एक बहुत यच्छा ग्यान दोस्तों आप हमेशा मालक्षमी और बगवान शुंदेप से यह बात कहना कि किन शांशों का मैं एतबार करूं जो अंत में मेरा शाथ सोड़ जाएं भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदि सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती जै दोस्तों क्योंकि भगवान शुंदेप कर्मों के फल दाता है अगर एक बार सजा दे जाए तो दोस्तों वह सजा आपको भुगत नहीं पड़ती है तो दोस्तों शुभा शाम नि वीडियो को एक लाइक जरू करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें धन्यवाद